नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi News. खरक पांडवा गांव के सत्तावन वर्षीय किसान धर्मपाल सहारण ने कृषि कानूनों की जमीनी हकीकत का आईना सरकार किसान के समक्ष पेश करने का निराला तौर तरीका पेश किया है। इसके लिए किसान अपनी छह एकड़ भूमि का करार सरकार से करने के लिए आगे आए हैं। किसान का तर्क है कि वह नए कृषि कानूनों की प्रायोगिक परीक्षण के लिए खुद की छह एकड़ भूमि सरकार को निःशुल्क खेती करने के लिए देने को तैयार है। यदि नए कृषि कानूनों के अंतर्गत सरकार फसल से मुनाफा कमाने में सफल रही तो वह छह एकड़ भूमि से एक वर्ष में होने वाले लाभ को प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री राहत कोष में जमा करवाएंगे, अन्यथा धरातल की सच्चाई को बखूबी जानते हुए बिना देरी कानून वापस लेने का कार्य करें। तीन कृषि कानूनों के विरोध में कुंडली बॉर्डर पर चल रहा किसानों का आंदोलन हर दिन के साथ और ज्यादा मजबूत होता जा रहा है। कड़ाके की सर्दी के बावजूद किसानों के हौसले 20 दिन बाद भी पूरी तरह से बुलंद हैं और किसान मांगे पूरी होने तक पीछे हटने को तैयार नहीं है। इस बीच बॉर्डर पर जमावड़ा लगाए बैठे किसानों का पता लेने के लिए पंजाब से लगातार किसानों का जत्था पहुंच रहा है। धरनारत किसानों के जितने वाहन वापस पंजाब लौट रहे हैं, उससे कई गुना अधिक वाहन पंजाब से आंदोलन में शामिल होने के लिए धरना स्थल पर पहुंच रहे हैं। पंजाब से आने वाले किसानों के जत्थे अपने साथ खाने पीने का सामान भी लेकर आ रहे हैं, ताकि आंदोलन में बैठे किसानों को किसी प्रकार के सामान की कमी महसूस न हो। haryana के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने पिछले दिनों एक एकड़ से अधिक व दो एकड़ से कम क्षेत्र वाली उन रजिस्ट्रियों की रिपोर्ट तलब की है जिनके एक से अधिक भागीदारों के नाम रजिस्ट्री की गई है। सभी उपायुक्तों को एक सप्ताह में रिपोर्ट भेजने के आदेश दिए गए हैं। उन्होंने अधिकारियों को यह भी निर्देश दिए हैं कि वे 31 दिसंबर 2020 तक प्रदेश में जमीनों की रजिस्ट्री में आने वाली सभी बाधाओं को दूर कर दें, ताकि 1 जनवरी 2021 से होने वाली रजिस्ट्री समुचित ढंग से हो सके। इंडियन नेशनल लोकदल के प्रधान महासचिव एवं विधायक अभय सिंह चौटाला ने संयुक्त किसान मोर्चा द्वारा केंद्र सरकार से अब वार्ता कानून रद्द करने के प्रस्ताव आने के बाद बात करने के निर्णय का समर्थन करते हुए कहा कि देश के प्रधानमंत्री को अन्नदाता द्वारा रखी गई मांगों पर गंभीरता दिखाते हुए उन्हें मान लेना चाहिए। इनेलो नेता ने किसान संगठनों की मांगों को जायज बताते हुए कहा कि देश के प्रधानमंत्री को यह समझना चाहिए कि किसान अब समझदार हो गया है और वो सरकार के किसी बहकावे में नहीं आएगा। अब किसान काले कृषि कानूनों को नहीं मानना चाहता तो केंद्र सरकार क्यों इन कानूनों को जबरदस्ती थोपना चाहती है? इससे भाजपा सरकार की मंशा पर संदेह होना लाजमी है। haryana राज्य हज कमेटी ने वर्ष 2021 में हज यात्रा के लिए आवेदन आमंत्रित करने की अंतिम तिथि को 10 दिसंबर से बढ़ाकर 10 जनवरी 2021 कर दी है। इच्छुक आवेदक हज कमेटी इंडिया मुंबई की वेबसाइट Haj committee dot G O V dot in पर हज कमेटी के मोबाइल ऐप के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। हज कमेटी के एक प्रवक्ता ने इस संबंध में जानकारी देते हुए बताया कि एक कवर नंबर में अधिक से अधिक तीन व्यक्ति आवेदन कर सकेंगे तथा आवेदन के समय आवेदक की आयु 18 वर्ष से कम तथा पैंसठ वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। बिना महरम श्रेणी में आवेदन करने वाली महिलाओं की आयु आवेदन के समय 45 वर्ष से कम और पैंसठ वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। उन्होंने बताया कि हज आवेदन करते समय पासपोर्ट की वैधता 10 जनवरी 2022 तक होना अनिवार्य है तथा पासपोर्ट आवेदन करने की अंतिम तिथि के बाद का नहीं होना चाहिए। हरियाणा में शीतलहर के कारण हाड़ कपाने वाली ठंड का कहर जारी है, जिसका मुख्य कारण पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी है। इसका असर हरियाणा में भी पड़ रहा है, जिससे कड़ाके की ठंड पड़ रही है। हरियाणा राज्य में सभी जगह पर तापमान में काफी गिरावट आई है। सर्द हवाएं चलने से सुबह से घर से निकलना मुश्किल हो गया है। मौसम विभाग की माने तो राज्य में सत्रह दिसंबर तक मौसम आमतौर पर खुश्क रहने की संभावना है। दिन और रात्रि दोनों तापमान कम होने से दिन के समय के लोगों को ठंडक महसूस हो रही है। लोग अलाव, हीटर आदि के माध्यम से खुद को ठंड से बचाए रखने का प्रयास कर रहे हैं। केंद्र के नरेंद्र मोदी सरकार द्वारा लाए गए तीन कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों का आंदोलन लगातार 20 दिन से जारी है। सरकार और किसानों के बीच कृषि कानून को लेकर कई बार बातचीत हो चुकी है, लेकिन इसका कोई भी हल नहीं निकला है। ऐसे में बुधवार यानी 16 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में सुलझाने के लिए सुनवाई की। सुप्रीम कोर्ट में गुरुवार यानी आज 17 दिसंबर को फिर इस पर एक बार सुनवाई होनी है। कोर्ट के आदेश अनुसार कमेटी का गठन पर फैसला आज ही किया जाएगा। किसानों की मांग है कि इस पूरे कानून को रद्द किया जाए। वहीं सरकार का कहना है कि इस मामले पर पीछे नहीं हटेगी। सरकार ने किसानों के सामने संशोधन का रास्ता दिया है, लेकिन वो किसानों को मंजूर नहीं है। हरियाणा की सत्तारूढ़ भाजपा जजपा गठबंधन सरकार ने शहरी स्थानीय निकाय चुनाव के लिए तैयारियों को अंतिम रूप दे दिया है। 20 दिसंबर से सीएम मनोहर लाल खट्टर व पार्टी प्रदेशाध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ चुनाव प्रचार के लिए ग्राउंड पर उतरेंगे। पार्टी के स्थानीय नेताओं के अलावा दूसरे जिलों के नेताओं को भी इन चुनाव के लिए ड्यूटी लगाई गई है। हरियाणा से तीनों केंद्रीय मंत्रियों को भी प्रचार में झोंकने की तैयारी है। पंचकुला, अंबाला शहर व सोनीपत नगर निगम के साथ रेवाड़ी नगर परिषद तथा सांपला, धारूहेड़ा व उकलाना नगर पालिका के चुनाव के लिए सत्ताईस दिसंबर को वोटिंग होनी है। इन चुनाव के नतीजे 23 दिसंबर को घोषित किए जाएंगे। दोनों पार्टियों ने गठबंधन के तहत ही इन निकायों में अपने प्रत्याशी चुनाव मैदान में उतारे हैं। अमेरिका के अपोलो और सोवियत संघ के लूना चंद्र अभियानों के बाद पहली बार कोई देश चांद की सतह से नमूने लेकर आया है। इन नमूनों से पृथ्वी के इस उपग्रह की सतह और उसके अतीत के बारे में नई जानकारियां मिल सकेंगी। दरअसल चीन के चांगी फाइव यान स्थानीय समय अनुसार गुरुवार रात करीब डेढ़ बजे मंगोलिया के भीतरी इलाके में उतरा। अंतरिक्ष में लगातार अपनी क्षमता बढ़ाता जा रहा चीन इस मिशन की कामयाबी को एक बड़ी उपलब्धि मान रहा है। पेट्रोल और डीजल की कीमत में लगातार दसवें दिन आज कोई बदलाव नहीं किया गया। दिल्ली में गुरुवार को भी पेट्रोल तिरासी रुपए इकहत्तर पैसे पर तो डीजल तिहत्तर रुपए सतासी पैसे प्रति लीटर पर टिका रहा। इस महीने की शुरुआत में लगातार एक हफ्ते तक पेट्रोल डीजल की कीमत में बढ़ोतरी हुई थी।